जगी पालन हारा नाथ के बाखन शाम की आधदती है प्रभु भगत वसल भगवा जगी पालन हारा नाथ के बाखन शाम की आधदती है प्रभु भगत वसल भगवा जगी आधदती है प्रभु भगत वसल भगवा ने की जगी आधदती है प्रभु भगत वसल भगत वसल भगत वसल भगत वसल भगवा है पाल का धिश्व विवारके आजनम भग अ आं हामलारां तुमार की आधदती है प्रभु भगत वसल भग करती है कब भगत वसल भगिवाने की अजमल जीरी भगती जागी सूती सुरत भजन में लागी अजमल जीरी भगती जागी सूती सुरत भजन में लागी नाख्ठकार का अगण आए भाव समझी भगता अगण आए आई मलणिये कभु मुर्शिकारा धोरा घरती आप पधारा राम दीव कभु नाम कहाया भगत उबारन पधिवी पे आया हुच्छा योगोर अंदर दुक्की हुआ है मालवी जब भैरव लाक्षस को इतनों आतंद बढ़ गयो चारो तरफ त्राही त्राही हो गई भैरव लाक्षस की भूख इतनी बढ़ गई कि पहले तो उसने जानवरों को खाना शुरू किया फिर भी उसकी भूख नहीं बुजी तो उसने इंसानों को खाना शुरू कर दिया चारो तरफ त्राही त्राही हो गई तब अजमाल जी महाराज ने भगवान की भक्ती की बारा साल तक बारी का धेश को मनाया और तेरवी साल भगवान स्वयम भिक्नम संवच चौता सो एकसेट्री साल धोरा घरती बाड में चिले में एक जगा है उंडू काश में अजमाल जी महाराज ने बचंद्रेनु सार भगवान स्वयम पदार्या तो लिखा है चायो धोर अंदरो दुकी हुआ है मान भी चायो धोर अंदरो दुकी हुआ है मान भी मित्रो जिस ताकत के साथ में हम गा रहे हैं उस ताकत से आपके तालिया मिल जाएगी तो आपकी तालियों से हमारा बेंक बैलेंस तो नहीं बढ़ेगा लेकिन आपके भाग्य का बैलेंस बहुत जवर्दस बढ़ियाएगा हमारा ये मानना आध़ती है पभू भगत वसल भगवाने की आध़ती है पभू भगत वसल भगवाने की आपकी तालिक ताले जवर्दस बढ़ेखागी अच्छा है पहलो पर्चों पिताज मलजी ने कुकु पगल्या आप मनाया दूद उपन को पल मिधबाया कपडेरो गोडो आपाशा उडादियो सबी अच्छिदचि लाया जे जे कार हुई चहु पासा भगत वारे नाम के पाला कर किर पापम आप बख कर किर पापम भाग जगाया धोरा धरती आपो पधारा हो पड़े पड़े का भारे पीरत गूजी शाम की पड़े परिता भारे पीरत गूजी शाम की आध़ती है पभू भगत वसल भगवाई अधरती है पभू भगत वसल भगवाई इदर जो लोग खड़े है मातों मेनों की तरफ वो तुरुन बैढ़ना है आपको सब तो बाबा की केसर देता हो फटा मसे बैज जाईए जन्यवाद बात बात जन्यवाद पर्चा पहलों पर्चों के फिताजी ने दियो कोकूरा पगल्या मनाया दूजों पर्चों मा मेना देने उपन तो दूद मा के मन में शंका हुई इसलिए बाबा रामदेजी महाराज हानी में दूद उपने बिने दबा दियो तीसरों पर्चों रूपा दर्जी ने दियो कपड़े रो घोड़ों आकाशर में उड़ा दियो और चोथों पर्चों आप में से याद है किसको दिया बाबा के इतना जबर्दस्त भगत है यहां पर तो लाक्तों बिन जाराने क्या बात बहुत बहुत दन्यावदी यह सच्चे भगत लगते मुझे तालिय बजाएं इनके लिए क्या बात है अब बहुत दन्यावदी लग्की बंजारों पहले द्यपार का जो काम था माल यहां से वाल ले जाने का और बेचने का वो बंजारा जाते के लोगों का हुआ करता था जन्यवाद आर लग्की बंजारों एक समय रोणीचा में अपनी बारत ले आयो। रामदेजी और बीरमदेजी दोनों रस्ते में जा रहा और लग्की बारत में मिस्री भर ले आयो रामदेजी महाराज पूछ लियो की लखी इबार कहीं ले रायो है इबारो तु बारत में कहीं ले रायो अब लख की बिल्बिया रहे हैं मन में सोचो कि इधिए टेक्सक्त देनों पड़े ला कि इदी बोल दियों कि मिस्री है अब इंकम टेक्स की तोरी आज से थोड़ी है बाई साथ वो तो सदियों से होती आई है बली एक करोड रुपे के इंकम है लेकिन रिटन भरते समय आद में निलका परता है और लग्की बंजारे भी आई दबा सोची यहीं कि बाबा मिस्री ले रहा है तो राजरों टेक्स लेनों परसी तो लग्की बंजारे ने बाबा रामदे जी से टेक्स की चोरी करने के लिए कि बाबा मैं तो लूण ले रहा हूं बाबा रामदेजी महाराज के जओ बगत जैसी थादी इच्छा बगवान पूरी गरे गाह में गयो बे बोरा खाली किया अब आवाज लगा रही हो है कि बहुत दिना बाद में लक्की आयो है मीठी मिश्री ले आयो है बड़ी सस्ती मिस्री लिया यो है और लक्की की जो मिस्री खावे बहुतो आनंद में सुखपावे बाबा रामदेजी महाराज के ऐसी कृपा होई कि लक्की जूट बोला था और बाद सारी मिस्री नमक में परिवर्टन हो गई सब लक्की बन जारा भागता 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 बाबा रामदे जी महाराज के चरणों में गिर गया बोले हे बाबा मैं आपनों गुनागार हूँ मैं जूट बोल्यो मैं चोरी की पर हे बाबा मारी कलती मन समझ में आगी वस्त मन माफ किर दे रहा हू इसलिए आगे क्या लिखा बोले जार दिनारी मिली मिले ठाई सत्रे मारग हालो भाई सांजीबाता जग समझाई लोभ लालच मत राखो क्या होगा इसकी पिंगल क्या होगी सांजीबाता जग समझाई लोभ लालच मत राखो लोभ लालच मत राखो भाई सत्रे मारग हालो भाई जार दिनारी मिले ठाई मौली वानी क्या होगी सिर्व एक पंकी आपकी तालिया डोलत तबला नहीं बज़ेगा इसमें जो वास्ता में मन से बैठे उनकी तालिय अपना भोगी पीछे तक सभी वक्तों से माताओं से भहिनों से युवा मित्रों से एक तार तोर दा हाँ तक उठा के आधर्ती है पभु भगत वसल अधर्ती है पभु भगत वसल भगत आधी मेरे अपने ओखिला उस्ता में कहा मेरे अपने आधर्ती हो अधिला उस्ता में अरे भेरव रा भेरव मार रूनी चो थर्व्यो जन जन दे मन ने चो बर्व्यो जब अधर शिला पर बाबा रामदी जी महारा भेरूडा ने पचाड और पातालर अंदर दबा दियो तब भक्त लोगों के मन में ये वरोसा हो गया कि जो आयो है वो तो अवतारी है और इसलिए भेरव मार रूनी चो थर्वो जन जन दे मन ने चो बर्व्यो पीर का कोई अब मंगाया पीरा का दे में पीर कहाइँ चोपड़ रमिता भूजा बसारी दूबत नहीं आपार लगाई खूचनी जीरो भेद मिटायो सब हे परावर धरम बतायो सबसे बड़ा काम नहीं छोटा काई सबसंता नारामरी आधरती दुड़ा काम भरती है कम पगत वसल अगवा जगिपालन हाला नाथिक पागन शाम की आधरती है कम भगत वसल अगवान की आधरती है कम भगत वसल दुड़ा नाथिक पागन शाम की पजी पगपगपड़ चाह सुगना बैरा कष्ट मिठाया पज़ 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 चाह सुगना बैरा कष्ट मिठाया जाली भगती तीनी आरे राथ हरे सू लगना लागी लिया समाधी आख सिधाया गावरुणी चो धाम वसाया लिया समाधी आख सिधाया गावरुणी चो नाम दिराया कीरत थारी सब जुग जानी आवे घणा सु दुनिया सु मले नादी हो माली से बक्तार माली से बक्तार काय तो बेड़ा पाप की मारी से बक्ता काय तो बेड़ा पाप की आधरती है बभु भगत वसल भगवारे आधरती है बभु भगत वसल भगवारे